Dear students, myself Naveed Ahmed, or I am your biology teacher for grade 12. Today we are going to study chapter number 20, chromosome and DNA. इस लेसन के अंदर हम Chromosomes क्या होते हैं, किसने डिस्कवर किए, इनमें डिफरेंट स्पीशीज़ में कितने Chromosomes होते हैं, क्या ये हमारे सर्वाइवल के लिए ज़रूरी होते हैं, ये सब क्वेश्चंस का आंसर डिस्कस करेंगे और साथ में इनकी Types डिस्कस करेंगे, यानी कि डिफरेंट इंडिविजुअल्स के अंदर Chromosomes की डिफरेंट Types किस बेस पे होती है, कैसी होती है, ये सब हम इसमें डिस्कस करते हैं। तो चलते हैं लाइट बोर्ड की तरफ। जी स्टूडेंट्स, क्रोमोसोम एंड DNA की बात कर रहे हैं। Chromosomes लफ्ज़ क्रोम और सोम से बना हुआ है। अब देखिए, लफ्ज़ जो क्रोम है इसका मतलब होता है कलर। इसका मतलब क्या है? कलर। और लफ्ज़ सोम का मतलब आप जानते हैं, हम इसे बॉडी कहते हैं। तो ये कलर बॉडीज होती हैं। ये कलर बॉडीज हम इसे क्यों कहते हैं? क्योंकि ड्यूरिंग सेल डिवीजन, जब सेल डिवीजन हो रही होती है, हम सेल को स्टेन करते हैं, यानी कि डिफरेंट कंपोनेंट्स को स्टेन कर रहे होते हैं, तो उसमें ये कलर बॉडीज हमें नज़र आती हैं। सो इसलिए हम इन्हें क्रोमोसोम के नाम से मेंशन रख किया गया। तो ये डिवाइड जो सेल्स होती हैं उन्हीं के अंदर जस्ट अपीयर होते हैं। तो यहाँ पे हम क्रोमोसोम को डिफाइन करें तो हम ऐसा कह सकते हैं, these are thread like structure, यानी कि किस तरह के स्ट्रक्चर्स होते हैं, थ्रेड की तरह के स्ट्रक्चर्स होते हैं, यानी कि जैसे एक धागा होता है बिल्कुल उस तरह के स्ट्रक्चर्स हैं। और ये thread like structure just appear during cell division. कब अपीयर होते हैं? सेल डिवीजन के दौरान अपीयर होते हैं, यानी कि जब सेल डिवाइड कर रहा होता है सिर्फ उसी वक्त अपीयर होना है और नॉन डिवाइडिंग सेल के अंदर ये अपीयर नहीं होते। ठीक है, यानी कि अपीयर ड्यूरिंग सेल डिवीजन। और जो साइंटिस्ट जिसने इसको फर्स्ट टाइम डिस्कवर किया था उसका नाम है वाल्डर फ्लेमिंग। एक जर्मन एम्ब्रियोलॉजिस्ट था जिसका नाम क्या है? वाल्डर फ्लेमिंग। ये जो वाल्डर फ्लेमिंग है इसने 1882 में Chromosomes को डिस्कवर किया था, 1882 के अंदर। और इसने कहाँ से डिस्कवर किया था? अब देखिए, सैलामेंडर, सैलामेंडर एक ऐसा एम्फीबियन है जो लिजर्ड लाइक होता है, जैसे वो न्यूट्स हैं वो भी लिजर्ड लाइक एम्फीबियंस हैं। सैलामेंडर का लार्वा बहुत जल्दी से डिवाइड कर रहा था। वो जो डिवाइडिंग सेल्स हैं उनके अंदर इसने सबसे पहले इसको डिस्कवर किया था, क्योंकि ये बेसिकली एम्ब्रियोलॉजिस्ट था और एम्ब्रियोलॉजिस्ट यू नो दैट जो एम्ब्रियो को डिस्कस करते हैं, तो ये सैलामैंडर लार्वा ये भी उसकी की, उसकी डेवलपमेंट को पढ़ रहा था, यानी कि किस तरह से उसके different structures, different functions, different organs, यानी किस तरह से परफॉर्म करते हैं, किस तरह से वो बनते हैं और क्या रोल प्ले करते हैं। तो सैलामैंडर लार्वा के जो रैपिडली डिवाइडिंग सेल्स थे, उन सेल्स के अंदर सबसे पहले वाल्डर फ्लेमिंग ने ये कलर बॉडीज डिस्कवर की और इन कलर बॉडीज को ये जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं Chromosomes के नाम से मेंशन किया गया। और याद रखिएगा ये सिर्फ और सिर्फ कौन से सेल्स के अंदर हैं, डिवाइडिंग सेल्स के अंदर, जब सेल डिवाइड करता है। जबकि if you talk about the non dividing cells तो उसके अंदर Chromosomes मौजूद नहीं होते, यानी कि नॉन डिवाइडिंग सेल्स के अंदर Chromosomes मौजूद नहीं होते, सिर्फ और सिर्फ डिवाइडिंग सेल्स में होते हैं। अब देखिए ये इसमें एमसीक्यू भी हो सकता है कि फर्स्ट टाइम जो डिस्कवरी हुई है वो कौन से साइंटिस्ट ने की और कहाँ से की, क्या वो स्टडी कर रहा था, और ये Chromosomes कौन से सेल्स के अंदर मौजूद होते हैं, just and only dividing cells के अंदर होते हैं। और Chromosomes का मीन यानी कि कलर बॉडीज हम इनको कह लेते हैं। अब एग्जिस्टेंस मतलब ये पाए कहाँ पे जाते हैं। देखिए स्टूडेंट्स, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं उन तमाम लिविंग ऑर्गेनिज्म में ऑल यूकैरियोटिक सेल्स के अंदर मौजूद होते हैं। These exist in all eukaryotic cell. जितने भी यूकैरियोटिक सेल्स होते हैं उन तमाम यूकैरियोटिक सेल्स के अंदर Chromosomes एग्जिस्ट करते हैं। अब इनके नंबर की बात करें तो इनके नंबर में हम कहते हैं पेनिसिलियम, इसमें ओनली वन पेयर है और यू नो दैट पेनिसिलियम एक फंगस का नाम है, जबकि फर्न्स ये प्लांट है और प्लांट में 500 पेयर्स ऑफ Chromosomes मौजूद हैं, जबकि मॉस्किटो आप जानते हैं इसके अंदर 6 Chromosomes हैं, हनी बी के अंदर 32 Chromosomes हैं, कॉर्न इसके अंदर 20 Chromosomes हैं, शुगर केन गन्ना जिसे हम कहते हैं इसमें 80 Chromosomes हैं, फ्रॉग इट हैज ओनली 26 Chromosomes, जबकि माउस के अंदर 40 Chromosomes मौजूद हैं। स्टूडेंट्स यहाँ पे डिफरेंट टाइप के लिविंग ऑर्गेनिजम्स मौजूद हैं। डिफरेंट टाइप के लिविंग ऑर्गेनिजम्स में हम कहते हैं डिफरेंट स्पीशीज मौजूद हैं, यानी कि ये अलग स्पीशी है, ये अलग है, ये डिफरेंट स्पीशीज मौजूद हैं। डिफरेंट स्पीशीज में नंबर ऑफ Chromosomes भी क्या हैं, डिफरेंट है। सो यहाँ पे हम एक स्टेटमेंट दे देते हैं, वो ये है कि नंबर ऑफ Chromosomes जो है ये क्या करते हैं, वेरी करते हैं। कहाँ से कहाँ तक, एक स्पीशीज से लेकर दूसरी स्पीशीज में नंबर ऑफ Chromosomes डिफरेंट मौजूद होते हैं।
एक बात याद रखिएगा, साइज मैटर नहीं करता। जैसे कि यहाँ पे हनी बी, मॉस्किटो, ऑलमोस्ट इनका साइज मॉस्किटो का छोटा है तो उसमें 6 Chromosomes हैं, हनी बी का थोड़ा सा बड़ा है तो उसमें 32 Chromosomes हैं। जबकि कॉर्न, आप ये जानते हैं मकई को हम कहते हैं, वो प्लांट है और इतना ह्यूज प्लांट है, मतलब बड़ा प्लांट है as compare to honey bee and mosquito, उसमें जस्ट ओनली 20 Chromosomes हैं। तो size doesn't matter, of the size of the organism doesn't matter. जबकि ये सिर्फ और सिर्फ हम ऐसा कहते हैं कि ये हर स्पीशी की एक डिफरेंट करैक्टर है और डिफरेंट स्पीशीज में नंबर ऑफ Chromosomes भी क्या होते हैं, डिफरेंट होते हैं। अगर ये बात की जाए कि एक स्पीशी के अंदर तमाम मेंबर्स के अंदर Chromosomes क्या होंगे, in a one species, single species के अंदर जितने भी मेंबर्स हैं तमाम मेंबर्स में नॉर्मल कांस्टेंट Chromosomes नंबर होता है। यानी कि let's suppose if I talk about the human, अगर मैं इंसान की बात करता हूँ तो इंसान की बात की जाए तो ह्यूमन में 46 Chromosomes मौजूद हैं। आप जानते हैं 46 Chromosomes जो हैं ये पेयर्स की फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, यानी कि इसमें हमारे पास 23 पेयर्स मौजूद हैं, 23 पेयर्स ऑफ Chromosomes मौजूद हैं। अब जितने भी इंसान दुनिया में मौजूद हैं, तमाम के तमाम इंसानों में 23 पेयर्स ऑफ Chromosomes ही एग्जिस्ट करेंगे, यानी कि तमाम के अंदर 46 Chromosomes पे, अ, मौजूद होंगे। बल्कि जब मैं ऐसे बात करूं कि इंसान और कोई दूसरी स्पीशी की बात कर ली जाए, चिंपैंजी की बात कर ली जाए, तो उसमें 48 Chromosomes हैं। तो बाज़ औक़ात हो भी सकता है कि यानी कि स्पीशी टू स्पीशी भी सेम हो, लेकिन उनकी कैटेगरी, उनका स्ट्रक्चर, उनका फिजिकली एक दूसरे से क्या होंगे, वेरिएशन कॉज करेंगे। लेकिन कहा यह जाता है कि ये स्पीशीज टू स्पीशी क्या है, डिफरेंट है, लेकिन एक स्पीशी के अंदर जितने भी मेंबर्स हैं उन तमाम मेंबर्स के अंदर नंबर ऑफ Chromosomes सेम है। अब एक बात बताइए मुझे, Chromosomes जो हैं इनके अंदर क्या होता है? Chromosomes के अंदर इंफॉर्मेशन मौजूद होती है, यानी कि इंफॉर्मेशन का जो यूनिट है वो हमारे पास जीन है। तो इट कंटेन्स जीन्स, इसमें क्या मौजूद है, जीन्स। अब जो जीन्स हैं कितनी को मौजूद होती हैं, दीज आर हंड्रेड्स और थाउजेंड्स, मतलब ये सैकड़ों की तादाद में भी हो सकती हैं या फिर थाउजेंड्स की तादाद में भी एक क्रोमोसोम पे हो सकती हैं, ओनली ऑन अ वन क्रोमोसोम। जब एक Chromosomes के ऊपर हंड्रेड और हंड्रेड्स ऑफ थाउजेंड्स मौजूद हैं, या फिर ओवरऑल बात करें तो बहुत ज़्यादा जीन्स मौजूद हैं। इन तमाम जीन्स के अंदर इंफॉर्मेशन मौजूद है, या itself these are responsible for containing information. और ये जो इंफॉर्मेशन है वो किससे रिलेट करेगी? That information is related to their development, यानी कि बॉडी किस तरह से डेवलपमेंट होगी उसके अंदर, किस तरह से स्ट्रक्चर बनेंगे, और फिर उसके बाद फिर उनमें फंक्शंस किस तरह से परफॉर्म होंगे। तो बॉडी के फंक्शंस और बॉडी के डिफरेंट ऑर्गन्स का और डेवलप होना और फिर उनका फंक्शन परफॉर्म करना, इन तमाम की इंफॉर्मेशन इनकोडेड है जीन्स के अंदर। और ये जीन्स जो हैं these are present upon chromosomes, ये Chromosomes के अंदर मौजूद होती हैं और यही chromosomes one generation to next generation transmit होती हैं। तो अगर मैं ये कहूँ कि ये क्रोमोसोम मिस हो जाए या फिर इसको कोई पार्ट मिस हो जाए, इफ देयर इज Chromosomes, यानी कि लॉस हो जाता है, Chromosomes क्या हो जाता है, लॉस हो जाता है, या फिर उसका कोई पार्ट लॉस हो जाता है, कंप्लीट Chromosomes, या फिर उसका कोई हिस्सा, एक छोटा सा हिस्सा लॉस हो जाएगा, फिर क्या होगा? तो इसकी वजह से सीरियस डिजीज डेवलप हो सकती है, डिजीज कह सकते हैं, सिंड्रोम्स डेवलप हो सकते हैं। सिंड्रोम प्लस हम ऐसा भी कह सकते हैं कि आम तौर पर it can leads to death, इसकी वजह से क्या हो सकता है, डेथ हो सकती है। तो अगर तो हम बात करें इसके मिसिंग पार्ट की, अगर एक क्रोमोसोम या फिर उसका छोटा सा हिस्सा कहीं पे लॉस्ट हो गया, गुम हो गया, तो उसकी वजह से ये इंफॉर्मेशन लॉस हो जाएगी। इंफॉर्मेशन के अंदर क्या है, डेवलपमेंट एंड फंक्शन। ये डेवलपमेंट और फंक्शंस प्रॉपरली परफॉर्म नहीं होंगे। जब ये नहीं परफॉर्म होंगे तो उसकी वजह से डिजीज, सीरियस डिजीज, डिसऑर्डर्स और ultimately it leads to death, ये डेथ की तरफ भी ले जा सकता है। तो इसका मतलब किसी भी ऑर्गेनिजम्स के सर्वाइवल की बात की जाए तो सर्वाइवल के लिए ज़रूरी है कि तमाम Chromosomes बिल्कुल सही कंडीशन के अंदर मौजूद हों, यानी कि बिल्कुल प्रॉपर कंडीशंस में एग्जिस्ट करते हों। अगर तो आपने ये डिफरेंट डिस्कस किए हैं syndromes, like that, uh, Turner syndrome है एक, क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम होता है, ये डिफरेंट एबनॉर्मेलिटीज़ है, आपने लास्ट चैप्टर 19 में डिस्कस भी की, that is due to the chromosomal aberration, यानी Chromosomes नंबर लॉस या इजाफी आने की वजह से प्रॉब्लम क्रिएट होती है। अब हम बात कर लेते हैं कि Chromosomes की Types कितनी हैं, यानी कि हम किस तरह से इनको एक दूसरे से वेरिएट कर सकते हैं और ये क्रोमोसोम होते कैसे हैं, हैं कैसे। तो बात करें एक टिपिकल Chromosomes की, तो उसकी पहले, अ, Types के मुतल्लिक हम बात करने लगे हैं। तो स्टूडेंट्स इसकी डिफरेंट Types हैं। अगर हम एक टिपिकल क्रोमोसोम की बात करें तो ये एक टिपिकल क्रोमोसोम है।
इस तरह से, that is a one typical chromosome. लेकिन यू नो दैट इसकी ये एरिया जो है ये कॉन्स्ट्रिक्टेड एरिया होता है, यहाँ पे कॉन्स्ट्रिक्शन मौजूद है। ये कॉन्स्ट्रिक्शन बाज़ औक़ात एक और कॉन्स्ट्रिक्शन भी मौजूद होती है। लेट्स सपोज यहाँ पर एक और कॉन्स्ट्रिक्शन मौजूद है एंड इट इज़ अगेन, और ये अगेन यहाँ से एक और स्ट्रक्चर जो है वो बना रहा है इस तरह से। तो दो तरह की कॉन्स्ट्रिक्शन इसमें हो सकती हैं, एक यानी कि जो ऑलरेडी यहाँ पे मौजूद है और एक और भी बन सकती है। अब जो पहले मौजूद है, फर्स्ट वन है, that is known as primary constriction. इसको हमने प्राइमरी कॉन्स्ट्रिक्शन के नाम से मेंशन किया हुआ है। प्राइमरी का मतलब होता है फर्स्ट वन, पहली, और कॉन्स्ट्रिक्शन का मतलब ये है कि इस तरह से कॉन्स्ट्रिक्टेड है, सिकुड़ा हुआ है ये एरिया, कॉन्स्ट्रिक्शन हम इसे कह सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे एक और कॉन्स्ट्रिक्शन भी मौजूद है। जब एक और कॉन्स्ट्रिक्शन मौजूद है that can be named as secondary constriction, वो दूसरी कॉन्स्ट्रिक्शन है तो उसको हम सेकेंडरी कॉन्स्ट्रिक्शन के नाम से भी मेंशन कर सकते हैं। याद रखिएगा कि ये जो प्राइमरी कॉन्स्ट्रिक्शन है that can also be known as centromere, इसको हम सेंट्रोमर भी कहते हैं। यानी कि ये Chromosomes का आप ऐसे कह सकते हैं कि एक वो एरिया होता है जहाँ पे दो क्रोमेटिड्स एक दूसरे के साथ जो हैं वो लिंक होते हैं, तो ये एरिया सेंट्रोमर भी कहलाता है। यू नो दैट कि बाज़ औक़ात इसमें एक DNA मौजूद है, जैसे कि यहाँ पे ये एग्जिस्ट कर रहा है एक DNA. इस DNA को हम सैटेलाइट DNA के नाम से मेंशन किया, सैटेलाइट DNA. ये जो सैटेलाइट DNA होता है बेसिकली ये नॉन ट्रांसक्राइबिंग DNA है, यानी कि ऐसा DNA जिसमें कोई इंफॉर्मेशन मौजूद नहीं है, जस्ट यहाँ पे एग्जिस्टेड है और एक स्पेसिफिक सीक्वेंस जो है वो बार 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 रिपीट हो रही है, थाउजेंड टाइम्स या many thousand times it's repeating again and again and again and again. तो ये जो सैटेलाइट DNA ये कोई काम नहीं करता, ऐसा ये नॉन ट्रांसक्राइबिंग DNA होता है। ये जो क्रोमोसोम है, इस क्रोमोसोम के ऊपर यहाँ पे हेड्स पे इसके स्ट्रक्चर्स मौजूद होते हैं जो इसको कवर करते हैं दोनों साइड्स पे। ये जो स्ट्रक्चर्स इसको कवर अप कर रहे हैं that is known as telomeres, इनको हमने टीलोमर के नाम से मेंशन किया। टीलोमर हम ऐसे भी कह सकते हैं कि ये Chromosomes की एंड कैप्स होती हैं और ये एंड कैप्स इनको प्रोटेक्ट करने के लिए होती हैं, that is for the purpose of protection, ये प्रोटेक्शन के पर्पस के लिए होती हैं। ये जो है ये एंड कैप होती हैं, मतलब इसके एंड पर मौजूद होती हैं, और इनका भी जो, अ, DNA मौजूद होता है इसके अंदर वो भी नॉन ट्रांसक्राइबिंग होता है, उसके अंदर भी ऐसा कोई भी, अ, जीन या फंक्शनल DNA एग्जिस्ट नहीं करता। ये टीलोमर्स जो है वो इसकी कैप्स पर मौजूद होते हैं। तो ये इस तरह से ये क्रोमोसोम जो है वो एक, अ, एग्जिस्ट कर रहा है। लेकिन जब ये सिंगलेट क्रोमोसोम है, यानी कि एक सिंगल क्रोमोसोम है। इसी की जब डुप्लीकेशन होती है तो उसको हम डुप्लीकेटेड क्रोमोसोम के नाम से मेंशन करते हैं। लेट्स सपोज जब हम बात करते हैं सेल डिवीजन होती है तो यही Chromosomes इस तरह की अपीयरेंस जो है वो शो करता है, यानी कि इसमें दो क्रोमेटिड्स जो हैं वो क्या हो जाते हैं, बन जाते हैं। ये एक क्रोमेटिड इस तरफ है, जबकि इसी के साथ इसका रेप्लिकेटेड पार्ट होता है। ये जो रेप्लिकेटेड पार्ट है that is an other chromatids, ये दूसरा क्रोमेटिड है। तो इस तरह से एक क्रोमोसोम के अंदर डुप्लीकेटेड क्रोमोसोम में, यानी कि एक Chromosomes में दो क्रोमेटिड्स होते हैं। क्रोमेटिड्स क्या है? क्रोमेटिड इसका ये जो पार्ट है, यानी कि ये जो हिस्सा होता है, ये आर्म हम कह सकते हैं इसका, ठीक है, या हम ऐसे भी कह सकते हैं कि ये जब रेप्लिकेट करता है तो रेप्लिकेट करने के बाद अपना एक स्ट्रक्चर बनाता है, साथ में एक और स्ट्रैंड बनाता है, that strand is known as chromatid. Exact replica of chromosome भी कह सकते हैं, Chromosomes की बिल्कुल एग्जैक्ट कॉपी होती है, सेम एज इट इज। इसका ये जो रीजन है ये प्राइमरी कंस्ट्रक्शन, और प्राइमरी कंस्ट्रक्शन को हमने क्या नाम दिया हुआ है, सेंट्रोमर का नाम दिया हुआ है। ये जो क्रोमोसोम यहाँ पे एग्जिस्ट कर रहा है, इस Chromosomes के यहाँ पे डिस्क लाइक प्रोटीन्स मौजूद होती हैं। ये जो डिस्क लाइक प्रोटीन्स होती हैं इनको हम सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ पे, अ, बाज़ औक़ात हम इसे काइनेटोकोर प्रोटीन्स के नाम से मेंशन करते हैं। काइनेटोकोर आप ऐसे कह सकते हैं जहाँ पे स्पिंडल फाइबर्स अटैच होते हैं, स्पिंडल फाइबर्स, स्पिंडल फाइबर्स अटैच होते हैं। तो यहाँ पे जो प्रोटीन्स मौजूद हैं उन प्रोटीन्स को हमने काइनेटोकोर प्रोटीन्स का नाम दिया है। इन काइनेटोकोर प्रोटीन्स के साथ क्या अटैच होती हैं, स्पिंडल फाइबर्स अटैच होते हैं। बाद में जाके आप देखते हैं कि ये और भी फंक्शंस परफॉर्म कर रहे होते हैं, लेकिन यहाँ पे स्पिंडल फाइबर्स की अटैचमेंट इनके साथ होगी। देखिए स्टूडेंट्स, ये एक टिपिकल Chromosomes है और इसे हम डुप्लीकेटेड क्रोमोसोम के नाम से मेंशन करते हैं, डुप्लीकेटेड क्रोमोसोम। और इस डुप्लीकेटेड क्रोमोसोम के अंदर, अ, दो क्रोमेटिड एग्जिस्ट कर रहे हैं। देखिए स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं इसके, अ, कैरियोटाइप की। देखिए कैरियोटाइप की जब हम बात करते हैं तो कैरियोटाइप एक ऐसा सिस्टम है, या आप ऐसे आप कह सकते हैं एक टेक्निक है जिसमें हम particular array of chromosomes show करते हैं ऑफ एन इंडिविजुअल, यानी कि इसमें हम कहते हैं particular, particular array of chromosomes, Array of chromosomes, यानी कि Chromosomes के ख़ास किस्म के पर्टिकुलर एरे शो कर रहे हैं इन एन इंडिविजुअल्स, एक इंडिविजुअल के अंदर, एक जानदार की हम बात कर रहे हैं, एक पर्सन की बात कर रहे हैं। देखिए स्टूडेंट्स, जब मैं अपनी बात करूंगा तो मेरे पास Chromosomes हर सेल्स में मौजूद हैं। अब एक सेल को हम निकालें, उस सेल के Chromosomes को सेपरेट करें। अब उस Chromosomes को सेपरेट करेंगे तो एक पर्टिकुलर एरे बन जाएंगे, यानी कि ख़ास किस्म की डायग्राम हमारे पास अपीयर हो जाएगी। ये जो ख़ास किस्म की डायग्राम अपीयर होती है that is known as karyotype, इसको हम कैरियोटाइप कहते हैं। अब जो कैरियोटाइप है इसमें हमने देखना ये है कि Types of Chromosomes किस तरह से हैं। देखिए डिफरेंट Types के Chromosomes एग्जिस्ट करते हैं, वो किस बेस पे एग्जिस्ट करते हैं, यानी कि हम डिफरेंट Types of Chromosomes की बात करें तो that can be different depending upon their size. वो अपने साइज की बेस पे डिफरेंट हो सकते हैं, वो अपनी स्टेनिंग प्रॉपर्टी की बेस पे डिफरेंट हो सकते हैं। स्टेनिंग प्रॉपर्टी का मतलब ये होता है कि हम उसको जो कलर देते हैं वो कलर देना, यानी कि उसकी बेस पे भी वो एक दूसरे से डिफरेंट हो सकते हैं। Same as it is position of centromere, centromere की जो पोजीशन है उसकी बेस पे हम उसको डिफरेंट दे सकते हैं, यानी कि जो सेंट्रोमर की पोजीशन है वो भी डिफरेंट हो सकती है। अब उसके जो लेंथ ऑफ आर्म्स है वो भी डिफरेंट हो सकती हैं। लेंथ ऑफ आर्म्स यानी कि जो उसके ये सेंट्रोमर है, सेंट्रोमर के ऊपर और नीचे जो आर्म है, बाजू है, उसमें भी वेरिएशंस आ सकती हैं। सो ये वेरिएशन शो कर सकता है। ये हम बात कर रहे हैं क्रोमोसोम की कि one chromosomes can variate from different upon the size, staining property, position of centromere, length of arm, इनकी बेस पे एक क्रोमोसोम दूसरे क्रोमोसोम से डिफरेंट हो सकता है। देखिए स्टूडेंट्स, जब हम उसकी कैरियोटाइपिंग करेंगे तो हम इनको साइज, स्टेनिंग प्रॉपर्टी, ईच एंड एवरी के बेस पे हम एक दूसरे में डिफरेंशिएट कर लेंगे। अगर हम बात करें कैरियोटाइप की तो ये एक इंडिविजुअल के तमाम सेल्स में सिमिलर है, लेकिन एक स्पीशीज से दूसरी स्पीशीज में वो जो डिफरेंसेस आएंगे, that mark differences between the species to species, एक स्पीशीज से दूसरी स्पीशीज में जो डिफरेंस है वो किसकी वजह से होंगे? कैरियोटाइप की वजह से। उससे हम देख सकते हैं, ऑब्जर्व कर सकते हैं। Even the siblings of one family, यानी कि अगर हम एक फैमिली की बात करूं, मैं अपने भाई बहनों की बात करूं, तो उनके अंदर भी डिफरेंट तरह के Chromosomes हो सकते हैं, यानी कि वो भी एक दूसरे में डिफरेंसेस शो कर सकते हैं। तो इसकी वजह से हम डिफरेंट Chromosomes के अंदर वेरिएशंस जो हैं वो ला सकते हैं। अब अगर बात करें Chromosomes की, depending upon the position of the centromere, position of centromere की बेस पे हमने डिफरेंट तरह से उनको क्लासिफाई किया है। कौन-कौन से हो सकते हैं? दैट कैन बी एक्रोसेंट्रिक, यानी कि ये एक्रोसेंट्रिक हो सकते हैं। दैट कैन बी मेटासेंट्रिक, ये मेटासेंट्रिक भी हो सकते हैं।
सब मेटासेंट्रिक, ये सब मेटासेंट्रिक भी हो सकते हैं, सब metacentric, that can be telocentric, ये टीलोसेंट्रिक भी हो सकते हैं। यानी कि इसमें डिफरेंट तरह की उसकी शेप जो है वो आ सकती है। याद रखिएगा एक्रोसेंट्रिक का मतलब ये है कि यहाँ पे जो हमारे पास क्रोमोसोम है उसका जो टेल है यानी कि एक आर्म है वो सेंट्रोमर के करीब, जो उसके मिड है उसके करीब करीब होगा, उसके करीब करीब होगा। आप ऐसा भी कह सकते हैं कि near the end, near the end मौजूद है। यहाँ पे जो इसका सेंट्रोमर है that existing near the end, वो एंड के करीब करीब जो है वो यहाँ पे एग्जिस्ट कर रहा है। जबकि मेटासेंट्रिक की बात करें तो जो उसका सेंट्रोमर है दैट इज बिल्कुल उसके सेंटर में मौजूद है। अगर तो उसका सेंट्रोमर उसके सेंटर में मौजूद है तो that is known as metacentric. Sub metacentric की बात करें तो सब मेटासेंट्रिक का मतलब near the, near the mid, mid के बिल्कुल करीब करीब मौजूद हो। जब नियर द मिड मौजूद है तो वो कौन सा है, सब मेटासेंट्रिक हो जाएगा। यानी कि अगर हम इसकी बात करें तो इसमें हम कहते हैं कि ये ऑलमोस्ट मिड के करीब है, मिड में नहीं है लेकिन मिड के करीब है। तो अगर तो ये मिड के करीब है तो that is known as sub metacentric. And if it is at end, और अगर तो ये Chromosomes का यानी कि सेंट्रोमर जो है बिल्कुल एंड पे मौजूद है तो that can be known as, that can be known as telocentric. हम इसको अगर वर्ड्स में लिखें तो हम कहते हैं एक्रोसेंट्रिक जो है ये नियर एंड मौजूद है, यानी कि एंड पर इसका सेंट्रोमर मौजूद है। और अगर हम देखें एट मिड, तो मिड में मौजूद हो तो कौन सा है, मेटासेंट्रिक। और अगर नियर मिड यानी कि बिल्कुल सेंटर में, उसके बिल्कुल मिड के दरमियान में मौजूद है तो वो सब मेटासेंट्रिक है। और अगर एट एंड है, उसके बिल्कुल एंड पे मौजूद है तो वो कौन सा है, टीलोसेंट्रिक है। स्टूडेंट्स, हम Chromosomes जो हैं जब ये मेटाफेज की स्टेज में होते हैं तो इनका डिफरेंट शेप भी हो सकती है। यानी कि अगर हम इसे मेटाफेज देखें तो ये बिल्कुल अपीयरेंस और देंगे, उस वक्त हम इसकी कैरियोटाइप जो है वो प्रॉपर तरीके से ले सकते हैं। But if you talk about the anaphase, जब एनाफेज की बात करते हैं तो एनाफेज पे इसकी शेप जो है वो चेंज हो जाएगी। यानी कि यहाँ पे मेटाफेज पे शेप और तरह से है, एनाफेज पे शेप और तरह से है। और जो एनाफेज है उस वक्त जो इसकी शेप हो सकती है वो आई, जे और वी शेप जो है वो हो सकती है, यानी कि बिल्कुल सेंटर में। जैसे कि यहाँ पे अगर सेंट्रोमर अटैच हुआ है तो उसको खींचेगा इस तरफ भी और यहाँ पे भी, और इसकी बात करें तो यहाँ पे। तो जब, जब सेंट्रोमर इसको ऐसे अट्रैक्ट करेंगे अपनी तरफ तो इनकी शेप जो है वो आई, जे एंड वी की तरह भी हो सकती है।
होप सो आपको ये टॉपिक बिल्कुल समझ आया होगा। इसमें बहुत से पॉइंट्स हमने क्लियर किए हैं, यानी कि नंबर ऑफ क्रोमोसोम से रिलेटेड, उनके टाइप से रिलेटेड और कैरियोटाइप से रिलेटेड। नेक्स्ट हम डिस्कस करने वाले हैं कि Chromosomes बने किस तरह से होते हैं, मतलब Chromosomes की कंपोजिशन क्या होती है, कौन-कौन से कंपोनेंट्स हैं, we'll study in next lecture.